हेलो एब्रिवन वेल्कम बेक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब तो आज में आप सब के साथ में शेयर करूंगी करेजी मसारा बनाने की बहुत ही आसान सी और सिंपल सी रेसिपी और साथ ही इसे साफ करने का तरीका भी बताऊंगी तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी तो अभी हमें करेजी को वश करना है इसने कि इसमें जो समय מट होती है वो निकल जाएं साथ इसमें जो बलड होता है वो भी निकलेगा तो इसके लिए आप को लिना है एक बगोना बढ़ा से और इसमें में ढालेंगे 4-5 कप पानी इसकी बाद अम इसमें डालेंगे 2 ले और इसके बाद हम इसमें ये कलेजी डाल देंगे और इसे एक बार मिला देंगे और आप देख सकते हैं इसका जो कलर है वो चेंज होने लगा है और आप हम इसे पंदा मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे जिससे कि इसकी सारी गंदगी निकल जाएगी और ये देखें पंदा मिनट बाद आप देख सकते हैं पानी का जो कलर है वो कितना गंदा हो गया है और कलेजी जो है वो एकदम साफ हो गई है ये देखें आप मैं आपको पास्ते पर दिखाते हूँ कि अब मैं ये मेर लेना है इसके ऊपर हम एक चणी रख देंगे और कलेजी को में च्छान लेना है इसे चान कर इसका पाई सारा निकाल दीजिये इसके बाद हम चार से पांच पानी से दोल देंगे कि इस montsu की खटा से वो निकल जाएगी अब हमें लेना है कुछ पाउडर मुसाले तो यहां में ले रही हूँ वन टेबर स्पून जीरा जीरा मैंने क्रेश करके लिए हैं आप चाहें जो इसका पाउडर में ले सकते हैं हाफ टेबर स्पून में आप लोगी लार्मिश पाउडर हाफ टेबल स्पून में यहाँ पिलूँगी हल्दी का पाउडर हाफ टेबल स्पून हम लेंगे यहाँ पे कारी मिर्ची का पाउडर और इसकी बाद में यहाँ पिलूँगी वन टेबल स्पून नमक आप यहाँ पर टेस्ट के कॉर्डिंग भी ले सकते हैं जितना आप खाते हूं वन टेबाइ स्पून मैं यहाँ पर लोगी कश्मीरी लान मिर्ज इसका बहुत इचा कलर आता है और यहाँ पर मैं लोगी आप दो टी स्पून भरके धनिया का पाउडर दन्या की कॉंटिटी आपको जादा रखनी है दो टेस्पत्ते ले लेंगे एक ते डेढ़ इंच बड़ी लाइची और एक बादियान फूल अब हमें एक प्रेशर कुकर लेना है और इसमें हम यह कलेजी डाल देंगे करेजी को मैंने दो से तीन पाने से अची तरह से धुल लिया था अब हम इसमें एक खड़े मसारे डाल देंगे पॉर्डर मसारे डाल देंगे दो टीबल स्पून भरके हम यहां पिल देंगे लेह सन अदरक का पेश्ट और एक मीडियम साइज की प्यास को मैंने रफ्ली चॉप कर लिया है इसे भी हम उसमें डाल देंगे अब मैं इसमें डालूंगी एक कप ओयल हमने सरसो का तेल लिया है और एक कप मैं इसमें डालूंगी पानी पानी ज्यादा नहीं डालिएगा क्योंकि करेजी अल्रेडी पानी छोड़ती है इसे मिक्स कर दें बहुत ही आसान तरीका में आपको बता रही हूं करेजी बनाने का अब हम प्रेशर को कर गड़कन बंद कर देंगे और इसे गैस पर रख देंगे और यह देखे मैंने इसे गैस पर रख दिया है अब हम इसे 15-20 मिनट के लिए कुक कर लेंगे जिससे की करेजी सॉफ्ट हो जाए और 15 मिनट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं करेजी मारी पकिया नहीं और यह देखें यहां पर करेजी जो है वह अच्छी तरह से सॉफ्ट हो और यह देखें करेजी में पानी कम हो गया है तो इसलिए अब यह में इसे और बूनना है करेजी फिले महाई रखिए अब हम इसमें डालेंगे वन्डबल स्पून गराम मसाला पौडर इसे डालने के बाद मिला दे और यहां पर करेजी पक के त्यार हो चुकी है अब हम गयस की फिलेम को बन कर देंगे और यह देखें करेजी यहां पक के त्यार है मैं आपको दिखाती हूँ यह कितनी सॉफ्ट बनी है यह देखिए मैं आपको इस इकट करके दिखाती हूँ यह देखिए कलेजी अंदर तक सॉफ्ट हो गई है तो अब हम इसे सर्फ कर लेते हैं तो इसे सर्विंग प्लेट में एक सर्फ कर लें इसके बाद हम इसे हरी मिजोल से गानिश कर देंगे जिससे कि यह देखने में तोड़ा टैम्टिंग लगेगा आप चाहे तो हरी दन्या के पत्तों से भी इसे गानिश कर सकते हैं तो देखा फ्रेंस आपने यह तरीका कितना असान था तो एक बार आप मेरी तरीके से करेज बडियो को लाइक कर दें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सबसक्राइब कर ले साथी बेल एकनपर पर किलिक कर दीजेगा जिससे की मेरे आने वाले वीडियोच का नौटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में एक रेसिपी की साथ, तब तक लिए बाइ, थैंक्स पर वाचिंग